आपको किसी भी प्रकार की इन्फ्लामेटरी arthritis हो, चाहे वो हो rheumatoid arthritis या एनकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस, ल्यूपस या सोरियोटिक arthritis या कोई भी और, परंतु अगर इन्फ्लामेटरी नेचर की है तो आपको इसके अंदर कुछ एक स्पेसिफिक चेंजेस आपके लाइफ स्टाइल में करने चाहिए जिससे आप अपनी इन्फ्लामेटरी arthritis की रेमिजन को पा सकें। अब यहाँ पर रेमिजन से मेरा मतलब है कि आपके शरीर में inflammation कम होता चला जाए, दर्द घटे, इसके साथ में जो आप दवाइयाँ ले रहे हैं उनके डोजेस घटना शुरू हों, आप लगभग ना के बराबर दवाइयों में अपनी नॉर्मल लाइफ निकाल पाएँ, ये मतलब होता है रेमिजन से। तो अगर आप अपने लाइफ के अंदर कुछ एक चेंजेस करते हैं फूड में, लाइफ स्टाइल में, स्ट्रेस लेवल में, तो इन सभी चीज़ों को पाया जा सकता है। इसकी इन लेंथ चर्चा हम इस वीडियो के अंदर करेंगे। नमस्कार, मैं हूं dr sanjeev agarwal और यदि आपको भी किसी प्रकार की इन्फ्लामेटरी arthritis है तो आप सामने दिए गए नंबर पर संपर्क करके हमारी इन्फ्लामेटरी arthritis रेमिजन डाइट का और इस प्रोटोकॉल का हिस्सा बन सकते हैं और अपनी arthritis में रेमिजन पा सकते हैं। अब देखिए, rheumatoid arthritis आखिर होता क्यों है या कोई भी इन्फ्लामेटरी arthritis आखिर होती क्यों है, तो उसका कारण है कि आप जेनेटिकली प्रीडिस्पोज्ड हैं और ऐसी स्थिति में कोई एनवायरमेंटल फैक्टर या आपके फूड में आने वाला कोई ऐसा पदार्थ आपके शरीर के अंदर एंटीजन का काम करने लगता है, मतलब एक फॉरेन बॉडी का काम करता है और आपके immune system को ट्रिगर कर देता है। ऐसे में जो immune system antibody बनाता है वो बनाता है इन एंटीजन या फिर फॉरेन पार्टिकल्स के अगेंस्ट, परंतु बाय मिस आइडेंटिफिकेशन ये आपके joints के ऊपर अटैक कर देता है, शायद प्रोटीन का स्ट्रक्चर मैच करता है, मिमिक करता है, इसके लिए तो वहां पर दर्द, सूजन, inflammation ये प्रॉब्लम्स होना शुरू होते हैं और आप फुल ब्लोन रूमेटॉइड या फिर किसी और प्रकार की इन्फ्लामेटरी arthritis के पेशेंट बन जाते हैं। तो अब हम शुरुआत करते हैं इन फाइव टिप्स को जानने के लिए और दरअसल हमारे को इंश्योर करना है कि ये एंटीजन्स या ये फॉरेन बॉडीज हमारे शरीर के अंदर ना जा पाएं, पर यदि ये चले भी जाते हैं तो हम हमारे लाइफ स्टाइल को इतना स्ट्रॉन्ग करें कि इनको इजीली काउंटर किया जा सके और इनसे होने वाले दुष्प्रभावों से बचा जा सके, इनको जल्दी से जल्दी रिकवर किया जा सके। तो सबसे पहला टिप है कि आप अपने भोजन के अंदर ग्रीन और दूसरे वेजिटेबल्स भर लें। अपनी डाइट के अंदर आप अगर वेजिटेबल्स को इम्प्रूव करेंगे तो ये पूरी तरह से ग्रीन लिस्ट में आता है, ये रेड लिस्ट में नहीं है। ये आपके inflammation को नहीं बढ़ाएगा, ये आपको काफी सारे विटामिन, मिनरल, antioxidant देता है और इसके अंदर हेल्दी कार्ब्स हैं जो बहुत कम मात्रा में हैं और ये आपके बॉडी में फ्री रेडिकल्स भी नहीं बढ़ाते, इसलिए मैं सब्जियों का सेवन करने के लिए बोलता हूं। और सब्जियों का सेवन करने से मेरा मतलब ये नहीं है कि आप थोड़ी बहुत सब्जी खाएं, ऐसा नहीं है। कम से कम दो से तीन कटोरी सब्जी दोपहर के लंच के अंदर और उतना ही रात के अंदर आपको कंज्यूम करना है, चाहे वो सैलेड्स के फॉर्म में हो या फिर कुक्ड वेजिटेबल्स के फॉर्म में हो। तो भरपूर सब्जियों का इस्तेमाल करें। दिन में सात से आठ कप आपको सब्जियां, बॉल आपको सब्जियां छोटे वाले लेने ही हैं, तो ये आपके inflammation को घटाएंगे। खाली हमें ध्यान ये रखना है कि ये सारे वेजिटेबल्स नॉन स्टार्ची हों। स्टार्ची वेजिटेबल कौन से हैं? जैसे आलू, शकरकंद, अरबी या फिर भुट्टा, केला। तो इस तरह के जो ज़्यादा स्टार्च वाले फूड हैं उनको लिमिट में लें, ना लें, एकदम कम लें। दूसरी जो टिप है वो है स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए। देखिए, आपने भी महसूस किया होगा कि जब आप ज़्यादा स्ट्रेस रहते हैं काम के सिलसिले में या किसी फैमिली टेंशन से, कोई आपके पर्सनल स्ट्रेस है, तो ऐसी स्थिति में आपका दर्द बढ़ जाता है, हाथ पैर के जोड़ों के अंदर दर्द ज़्यादा होने लगता है। तो इसको अच्छे से मैनेज करें। इसके लिए नींद भी भरपूर लें, नींद लेना भी जरूरी है, उससे भी स्ट्रेस लेवल नीचे आता है। साथ में मेडिटेशन करें, योगाभ्यास करें, उसके साथ में प्राणायाम करें, योग निद्रा का सहारा लें। तो ये सब करने से आपका स्ट्रेस लेवल घटेगा, inflammation घटेगा, आपके दर्द के अंदर राहत आएगी, आप कंफर्टेबल लाइफ निकाल पाएंगे। तीसरा सबसे जरूरी है भरपूर एक्सरसाइज। एक्सरसाइज करना क्यों जरूरी है? इसके चार मुख्य वजह हैं। पहला, आपके joints के मूवमेंट्स मेंटेन रहते हैं, आपके joints के मूवमेंट घटते नहीं हैं। दूसरा, आपका inflammation इससे रिड्यूस होता है, रेंज ऑफ मूवमेंट इंप्रूव होता है या फिर रेंज ऑफ मूवमेंट बने रहते हैं। फिर इसके साथ में जोड़ों के चारों तरफ जो मसल है उसकी स्ट्रेंथ बनी रहती है, तो आपके जोड़ों में टेढ़ापन नहीं आता। क्योंकि आपने देखा है इन्फ्लामेटरी arthritis में चाहे हाथ की उंगलियां हो, पैर की उंगलियां हो, एल्बो जॉइंट हो, बैक हो या फिर नेक हो, इन सब में बेंडिंग आने लगती है, जॉइंट के मूवमेंट रेस्ट्रिक्ट होने लगते हैं, जो एक बहुत बड़ी समस्या बनते हैं। तो यदि आप भरपूर एक्सरसाइज करते हैं तो रेंज ऑफ मूवमेंट मेंटेन रहेंगे, inflammation कम रहेगा, दर्द कम रहेगा, इसके साथ में आपके मसल्स में स्ट्रेंथ रहेगी, तो उससे जोड़ों में टेढ़ापन नहीं आएगा। फिर अगर आप योगा मेडिटेशन कर रहे हैं तो breathe in breathe out exercise होंगी, साइकिलिंग जैसी एक्सरसाइजेस करेंगे तो उससे स्टेमिना एंड्योरेंस मेंटेन होगा, आपके चेस्ट के जॉइंट भरपूर अच्छे रहेंगे और इसके कारण चलते समय आपको थकावट महसूस नहीं होगी। तो स्टेमिना एंड्योरेंस के लिए इस प्रकार की एक्सरसाइजेस भी करें, वॉक भी एक लिमिट में किया जा सकता है, साइकिलिंग की जा सकती है, योगा करना चाहिए आप लोगों को। तो ये सब करने से आपका inflammation पेन कंट्रोल में रहेगा। और आपने देखा होगा कई बार पेशेंट्स भी मेरे को फोन करके बोलते हैं कि सर मैं सुबह ही अपनी एक्सरसाइज कर लेता हूँ, नहीं तो होता क्या है पाँच छः घंटे तक stiffness बनी रहती है। सुबह के आधे एक घंटे जो मैं दर्द लेता हूँ उसके कारण मेरा पूरा दिन दर्द के बिना निकलता है। तो ये कई पेशेंट्स शेयर करते हैं कि आपने बहुत अच्छा हुआ मुझे बताया कि बिस्तर पे जब मैं उठता हूं तो वहीं से ही अपनी एक्सरसाइजेज शुरू करता हूं, फ्रेश होके आता हूं, प्रॉपर योगा करता हूं, वॉक करता हूं, थोड़े समय साइकिलिंग करता हूं। मेरा 45 और एक घंटे का मिनट और एक घंटे का सेशन है। और अब तो जो आपके रेमिजन के प्रोटोकॉल हैं इन्फ्लामेटरी arthritis के, उसमें हम योगाभ्यास भी कराते हैं, तो उसका भी सपोर्ट ले सकते हैं, उसमें रिकॉर्डेड सेशंस भी डले हुए हैं। तो एक्सरसाइजेज, योगा, मेडिटेशन आपके स्ट्रेस लेवल को घटाएगा, आपके जॉइंट्स को हेल्दी रखेगा। इसके बाद में चौथी टिप यह है कि आप अपने फूड के अंदर शुगरी आइटम्स को अवॉइड करें। और शुगरी आइटम्स के अंदर शुगर डायरेक्ट है, चाहे फिर वो शक्कर, गुड़, खांड, हनी, मिठाइयाँ हो या फिर स्टार्ची फूड हो जैसे चावल, तो उसको भी हमें अवॉइड करना है क्योंकि ये पेट में जाकर के ग्लूकोज बनाता है और जितना ज़्यादा ग्लूकोज आप शरीर को देंगे ये मेटाबोलाइज होने के बाद में या फिर इसका मेटाबॉलिज्म कंप्लीट होते होते फ्री रेडिकल्स निकलेंगे जो आपके शरीर में inflammation को बढ़ाएंगे, जिसके लिए आपको फिर कई प्रकार के एंटीऑक्सीडेंट्स लेने होते हैं और ये फ्री रेडिकल आपके दर्द में inflammation दर्द की साइकिल को इनिशिएट कर देते हैं। तो ये चीज़ों को कम से कम स्टार्ची और शुगरी फूड्स को आपको अपने डाइट के अंदर लिमिट करना है। तो अब कहीं आप ये तो नहीं सोच रहे कि अब आपको मिठाइयाँ भी पूरी तरह से छोड़नी पड़ेंगी, ऐसा नहीं है। आप यदि चाहें तो शुगर फ्री स्वीटनर जैसे स्टीविया या मॉन्क फ्रूट का यूज कर सकते हैं, जैसा अक्सर मैं गाइड भी करता हूं, और इनके माध्यम से आप घर के अंदर स्वीट्स बना सकते हैं। पर आपको एज ए होल इस बात का ध्यान रखना है कि आपके डाइट में बहुत ज़्यादा शुगरी चीज़ें या स्टार्ची चीज़ें ना जाएं, क्योंकि ये फ्री रेडिकल बढ़ा करके आपके दर्द को बढ़ाएंगी। तो आप मीठी सी चीज़, आपको बेसिकली किस चीज़ का एडिक्शन या किस चीज़ का मन होता है कि कुछ मीठा मिले, तो वो मीठा आप इस प्रकार के स्वीटनर्स जो बेसिकली नेचुरल स्वीटनर हैं उनसे भी ले सकते हैं और मीठे को एंजॉय करते हुए अपने दर्द को कंट्रोल में रख सकते हैं। इसके अपार्ट आपको ये ध्यान रखना है कि आपके डाइट में चावल की चीज़ें बहुत अधिक ना आए, जैसे पोहा, कुरमुरा, इडली डोसा कंट्रोल में रहे, या फिर चावल से बनी हुई चीज़ें जैसे खिचड़ी, पापड़, रोटी ये कंट्रोल में रहे। मैदा की चीज़ें जैसे उपमा या फिर बिस्किट खारी टोस्ट या फिर नूडल्स, वाइट ब्रेड, इस प्रकार की चीज़ों से आपको बचना चाहिए, या फिर साबूदाना, कॉर्नफ्लेक्स, इस प्रकार की चीज़ों से आप बचें तो आप स्टार्च को, कार्बोहाइड्रेट को कंट्रोल में रखते हुए एंजॉय कर सकते हैं। अब इसके अलावा रूमेटॉइड या फिर इन्फ्लामेटरी arthritis के मरीज अक्सर छह गलतियां करते हैं और इसके लिए मैंने एक एक्सक्लूसिव वीडियो बना करके देखिए डाला है जो सामने दिखाई दे रहा होगा आपको। इस वीडियो को जरूर देखें और ये वीडियो हाल ही में बहुत तेजी से वायरल हुआ है। कई लोगों को इसे सुनने के बाद में लाभ भी हुआ होगा और इसे आप भी सुने, जिससे उन छह गलतियों को आप ना करें जिसके कारण arthritis के मरीजों को इवन सर्जरी तक जाना पड़ता है।